Hello guys, welcome to our channel, welcome in SearchMe all in one dunia. आपका आप ही के चैनल में स्वागत है जी। तो आज हम बात करेंगे एजुकेशन और कोर्स से रिलेटेड कुछ अपडेट की जो आपकी डेली लाइफ के लिए ज़रूरी है। तो आज का हमारा टॉपिक है B.Ed, जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे। बैचलर ऑफ एजुकेशन है फुल नेम इसका, जो आपको बताएंगे बताया कि B.Ed का full name bachelor of education है। ये नॉर्मली दो साल का रहता है। अभी पहले ये एक साल का भी हुआ करता था काफ़ी टाइम पहले, लेकिन at time in current time two years का है। एलिजिबिलिटी की बात करें, ग्रेजुएशन होना चाहिए B A, B com, B S C, उसके बेस पर आप कर सकते हो। मिनिमम रिक्वायरमेंट जनरल के लिए fifty percentage, S C S T के लिए फोर्टी फाइव परसेंटेज मांगा गया है। admission प्रोसेस इसमें दोनों बेस पे, कुछ यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम के बेस पर लेती है और कुछ डायरेक्ट लेती हैं, तो दोनों वैलिड हैं और दोनों के बेस पे, क्योंकि उसमें एंट्रेंस एग्जाम में कुछ स्कॉलरशिप या कुछ कंसेशन बेस्ड रहता है, तो इसलिए इशू किया जाता है। एवरेज फीस की बात करें, इसमें नब्बे हज़ार से लेकर दो लाख तक फीस चार्ज की जाती है कॉलेज या यूनिवर्सिटी द्वारा। Course category U G program courses है, मोड की बात करें, और ये काउंसलिंग कोर्सेज है, क्योंकि ये एजुकेशन कोर्सेज आ गई, ये काउंसलिंग कोर्सेज के अंडर आता है मेजर। और ये N C T approved courses होते हैं, जैसे national edu national council of education, national council for teaching education, N C T approved ये कोर्सेज होता है, जिसके बेस पर आप गवर्नमेंट टीचर के पद पर अप्लाई कर सकते हैं जी। और मोड इसमें एग्ज़ाम मोड सेमेस्टरली और ईयरली दोनों रहता है। सेमेस्टरली बेस पर भी एग्ज़ाम दे सकते हो, ईयरली बेस पर भी। जो यूनिवर्सिटी का मोड रहता है उस वाइज आपको जो भी कंडक्ट एग्ज़ाम वो करवाए जाते हैं और आपको देना होता है। स्ट्रीम इसमें स्ट्रीम इसमें ये रहता है कि एजुकेशन का मतलब ये है, कुछ इसमें सब्जेक्ट ऑप्शनल रहते हैं। जैसे अगर कुछ में एग्ज़ाम अगर आप या कुछ कोर्सेज में आप अप्लाई करते हो तो कुछ पेपर कंपलसरी रहेंगे और कुछ ऑप्शनल रहेंगे। B.Ed में भी यही है सेम कि अगर यूनिवर्सिटी में अवेलेबल है ऑप्शनल सब्जेक्ट में, जैसे उर्दू, इंग्लिश, हिंदी, तो उससे रिलेटेड आप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है जी। तो ये थी कुछ बेसिक डिटेल B.Ed से रिलेटेड। होप सो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching.